सिर्फ ये आइडेंटिफाई करना है कि इसमें से क्या इंपॉर्टेंट नहीं है और किसको कट डाउन किया जा सकता है। विल स्मिथ की एक बहुत अच्छी कोटेशन है कि कई लोग इतना ज़्यादा पैसा स्पेंड करते हैं उन चीज़ों को खरीदने के लिए जो वो बिल्कुल नहीं चाहते, उन लोगों को इम्प्रेस करने के लिए जिनको वो बिल्कुल पसंद नहीं करते। तो कहीं हम ऐसा तो नहीं कर रहे कि हम अपनी अपनी जो अर्निंग है, अपनी जो इनकम है, उसको यूजलेस स्पेंड कर रहे हैं। तो हमें बजट एलोकेट करते वक्त थोड़ा रियलिस्टिक रहना पड़ेगा, थोड़ा ये देखना पड़ेगा कि सर हम अनरियलिस्टिक ना हो जाएं, क्योंकि हमारी जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं वो तो फुलफिल होनी ही चाहिए। आप मिजरेबली जी कर सेविंग कर रहे हैं, इसका भी कोई खास फायदा नहीं है। आगे हम बात करते हैं कि हम एक्सपेंसेस को कैसे कट कर सकते हैं। हम कई सारी चीज़ों को देख सकते हैं, मैंने कुछ एग्जाम्पल्स लिए हैं, इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको हम कर सकते हैं। जैसे हम ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं। अक्सर क्या होता है कि जब हम मार्केट में जाते हैं और बहुत सारी आइटम्स हमारे सामने होती हैं, तो उसमें से फिर हमें कई बार हमारा मन कर आता है कि हम ये भी इंपॉर्टेंट आइटम है, ये भी खरीद लें, ये भी खरीद लें। ऑनलाइन परचेज करने में क्या फ़ायदा है कि हम एक फोकस रहते हैं और हम अपनी जो डील्स हैं हम उनको कंपेयर कर सकते हैं, तो इससे हम पैसा सेव कर सकते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट ऑप्शन है कि हम अपने ट्रैवल को रिड्यूस कर सकते हैं। अगर हम अननेसेसरी ट्रैवल कर रहे हैं, अगर हम घूमने में बहुत ज़्यादा पैसा स्पेंड कर रहे हैं, तो हम उसको रिड्यूस कर सकते हैं। अगर हम बहुत बड़े घर में रह रहे हैं और इससे छोटे में भी रहा जा सकता है, तो हम एक छोटे अपार्टमेंट में शिफ्ट हो सकते हैं। या हम एक्सपेंसेस एक्सपेंसिव प्लेसेस को हम अवॉइड कर सकते हैं। मॉल्स में जाना हम अवॉइड करके हम लोकल मार्केट में जा सकते हैं। अननेसेसरी जो सब्सक्रिप्शन ले रखी हैं जिनको हम यूज़ नहीं करते, इंटरनेट की सब्सक्रिप्शन हो सकती हैं या कुछ और आपकी सब्सक्रिप्शन हो सकती हैं, हम उनको भी रिड्यूस कर सकते हैं। और हम अपने जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है हम उसको यूज़ कर सकते हैं instead of using a personal vehicle, जिसके अंदर आपको आजकल क्योंकि फ्यूल भी बहुत ज़्यादा कंजम्पशन हो रहा है। तो अगर हम इन ऑप्शंस में से किसी ऑप्शन को अवेल कर सकते हैं तो ये ऑप्शंस को अवेल करके हमें अपनी जो एक्सपेंसेस हैं उनको रिड्यूस करना चाहिए और अपनी सेविंग को एनहेंस करना चाहिए। इसके बाद आइए ज़रा एक बार हम बात करते हैं कि जो सेविंग है उसका जो पर्पस है वो हमें पहले आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। हमें अपने शॉर्ट टर्म गोल्स पहले से ही आइडेंटिफाई करने पड़ेंगे और उसके अकॉर्डिंग हमें वो जो सेविंग का अमाउंट है वो बाइफर्केट करना पड़ेगा। बाइफर्केशन का मतलब है आप कितना अमाउंट वेकेशन के लिए सेव करना चाहते हैं, कितना अमाउंट आप अपनी एजुकेशन के लिए सेव करना चाहते हैं, कितना अमाउंट आप फ्यूचर कंटिजेंसी के लिए सेव करना चाहते हैं, कितनी आपकी कैश रिक्वायरमेंट है, आपकी मेडिकल इमरजेंसी के लिए आप कितना सेव करना चाहते हैं। तो ये पहले से ही आप आइडेंटिफाई कर लीजिए और उसको अकॉर्डिंगली बाइफर्केट कीजिए। इससे एक फ़ायदा होता है कि हम मेस नहीं करते, हम किसी चीज़ को आपस में कंफ्यूज नहीं करते। तो जब हमारे पास ऑलरेडी शॉर्ट टर्म गोल्स होंगे तो थ्री इयर्स तक के अगर कोई हमारे गोल्स हैं, अगर हमें कोई एसेट परचेज करना है, हेल्थ के लिए है, फ्यूचर कंटिजेंसी, ये अक्सर ये कहा जाता है कि हमें जो भी सेविंग करनी चाहिए एटलीस्ट थ्री मंथ्स की जो भी हमारे एक्सपेंसेस हैं, जैसे अगर मेरे मेरी इनकम है मान ली फिफ्टी थाउजेंड और मेरे एक्सपेंसेस हैं थर्टी थाउजेंड, तो thirty into three that is ninety thousand. Ninety thousand rupees की सेविंग्स तो एटलीस्ट मेरे पास होनी चाहिए कि अगर कल को मेरी जॉब चली जाए तो मैं कैसे अपनी फैमिली को फीड करूंगा। तो उसके लिए मेरे पास तीन महीने के रिजर्व्स, जो मेरे भी, जो भी मेरे एक्सपेंसेस हैं उनके रिजर्व्स फ्यूचर कंटिजेंसी के लिए ऑलवेज अवेलेबल होने चाहिए। आगे हम बात करते हैं कि सर हम जब सेविंग करें तो हम कैसे ऑप्शंस को चूज करें, हम कैसे ऑप्शंस को अवेल करें। तीन बातों का सबसे इंपॉर्टेंटली ध्यान रखना है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि सर जब भी हम सेविंग की ऑप्शन तो वो हाईली लिक्विड होनी चाहिए। हाईली लिक्विड का मतलब है या तो वो कैश होनी चाहिए या इजीली कन्वर्टेड इनटू कैश होनी चाहिए। वो कोई ऐसी आइटम नहीं होनी चाहिए जिसके अंदर अगर हमने पैसा लगा दिया तो उसको कैश में कन्वर्ट करने में दिक्कत आए। दूसरा इंपॉर्टेंट कि वो रिस्क फ्री होनी चाहिए। सेविंग के अंदर हम पैसा ऐसा नहीं लगा सकते कि हम अपना पैसे को, I mean we can not drain out our money for saving. High returns के चक्कर में हम हाई रिस्क नहीं ले सकते। और सेविंग करते वक्त हमें तीसरा जो ऑप्शन ध्यान में रखना चाहिए वो है फिक्स्ड रिटर्न्स, कि इस इन्वेस्टमेंट, इस, अ, ऑप्शंस के अंदर से हमें फिक्स्ड रिटर्न आना चाहिए। जैसे एफडीज हो, होती हैं, रिकरिंग डिपॉजिट्स होते हैं, तो हमें फिक्स्ड रिटर्न्स आता है, तो हमें ऐसी ऑप्शंस को सेविंग के लिए चूज करना चाहिए। कुछ एग्जाम्पल हैं सेविंग के लिए। पहला ऑप्शन है कैश, दूसरा ऑप्शन है बैंक, तीसरा ऑप्शन है gold, recurring deposit, fixed deposit and health insurance. देखिए हेल्थ इंश्योरेंस लेना भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि हेल्थ भी आजकल आप जैसे देख रहे हैं कि, अ, जो हमारा हेल्थ एनवायरनमेंट है बहुत, अ, आजकल, अ, वॉलेटाइल है और इसके लिए हमें प्रोटेक्शन चाहिए। तो पहले से अगर हमारे पास हेल्थ इंश्योरेंस होगा तो we can save a lot of money. वो जो पैसा हम उसमें स्पेंड करेंगे लेटर ऑन हॉस्पिटल्स या बिल्स में हम जो पैसा स्पेंड करेंगे वो हम इंश्योरेंस के थ्रू हम उसको कम कम करके उस अपनी सेविंग्स को इंक्रीज कर सकते हैं। कैश के अंदर पैसा रखना बहुत ज़्यादा एडवाइसेबल नहीं होता। कैश हमें एक जितना हमें रिक्वायर्ड है हमें सिर्फ उतना मेंटेन करके रखना चाहिए। उसके अलावा जो पैसा है वो बैंक में डिपॉजिट करके रखना चाहिए। रीज़न बिहाइंड कि बैंक के ऊपर हमें एक रिटर्न मिलता है, कैश के ऊपर हमें कोई भी रिटर्न नहीं मिलता। ऑल्दो जो बैंक का रिटर्न होता है वो इन्फ्लेशन रेट से कम होता है, but at something is better than nothing. कहीं ऐसा ना हो कि हम अपना पैसा कैश में रखें और उसकी वैल्यू जो है वो ओवर the time कम हो जाए। फिर हम आगे बात करते हैं कि एग्जाम्पल लेते हैं सेविंग का। हमने सेविंग के सारे सिनेरियोज पढ़ लिए, अब हम एक सेविंग का एग्जाम्पल लेते हैं। सपोज एक व्यक्ति है मिस्टर एक्स और उनकी एज थर्टी ईयर है और वो हर महीना ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज सेव करते हैं और एक साल में दो लाख चालीस हजार सेव करते हैं। तो अगर वो बीस साल तक सेविंग करें तो वो कितना पैसा सेव कर पाएंगे? वो सिर्फ फोर्टी एट लाख रुपीस सेव कर पाएंगे। यहां पर हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि वो कैश सेव कर रहे हैं और जीरो इंटरेस्ट रेट है, कोई इंटरेस्ट रेट नहीं है।
अब एक और एग्जाम्पल लेते हैं जहाँ पर हम ये मानकर चलते हैं कि सर मिस्टर एक्स जो हैं वो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज पर मंथ किसी पेंशन फंड में इंटर इन्वेस्ट कर रहे हैं, जहाँ पर उनको ट्वेल्व परसेंट इंटरेस्ट रेट मिलता है, और अगर वो बीस साल तक इस प्रैक्टिस को चलाते हैं तो जब वो पचास साल कर हो, के हो जाएँगे तो उनको ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट टू करोड़ रुपीस मिल जाएँगे। तो आप देखिए, जब हम लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो सेविंग कभी भी एक अच्छा ऑप्शन नहीं है, क्योंकि अगर हमने सेविंग किया बीस साल तो हमने फोर्टी एट लाख रुपीस ही जोड़े, और अगर हमने इन्वेस्टिंग किया तो हमने ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट टू करोड़ रुपीस जोड़ दिए, तो इतना ज़्यादा डिफरेंस है। तो जब भी हम लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से या लॉन्ग टर्म इंटेंशन से जब हम इन्वेस्ट करने का सोचते हैं तो हमें इन्वेस्टिंग को ही सोचना चाहिए और सेविंग को नहीं सोचना चाहिए। अब थोड़ी सी इन्वेस्टिंग के बारे में बात करते हैं। वॉरेन बफेट का एक बहुत अच्छा कोट है कि जब हम इन्वेस्टिंग करें तो हमारा जो पर्पस है वो ये होना चाहिए कि हमें एक पैसिव इनकम क्रिएट करनी है। So he say that if you do not find a way to make money while you are you, you are asleep, so you will have to work until you die. तो अगर आप सोते सोते इनकम जनरेट नहीं कर रहे हैं, that means he is talking about passive income. Passive income का मतलब है कि ऐसी इनकम जो आपने पैसा लगा दिया और जो ऑटोमेटिकली जनरेट हो रही है, एक ऑटोमेशन मोड पे है। तो along with my regular income, मेरे पास एक्टिव इनकम के साथ मेरे पास कुछ पैसिव इनकम भी होनी चाहिए, और वो पैसिव इनकम इन्वेस्टमेंट से ही आ सकती है। इन्वेस्टमेंट का पर्पस, जैसे मैंने आपको बताया, इन्वेस्टमेंट का पर्पस हमेशा लॉन्ग टर्म होता है। लॉन्ग टर्म का मतलब है फाइव इयर्स और मोर। तो अगर आप वेकेशन प्लान कर रहे हैं, अगर आप रिटायरमेंट प्लान कर रहे हैं, अगर आप वेल्थ क्रिएट करना चाहते हैं, अगर आप एक पैसिव इनकम जनरेट करना चाहते हैं, तो इस लिए, इस पर्पस के लिए आप इन्वेस्टिंग कर सकते हैं। तो इन्वेस्टिंग हमेशा लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव के लिए किया जाता है। तो हमें सबसे पहले क्या करना है, हमें अपनी लॉन्ग टर्म और अपनी शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट्स को आइडेंटिफाई करना है, और शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट्स के लिए हमें सेविंग करनी है, लॉन्ग टर्म रिक्वायरमेंट्स के लिए हमें इन्वेस्टिंग करनी है। इन्वेस्टिंग के अगर हम ऑप्शंस की चर्चा करें तो इन्वेस्टिंग के ऑप्शन में सबसे पहला है लेवल ऑफ रिस्क। देखिए, मैंने आपको बताया क्योंकि इन्वेस्टिंग के अंदर जो रिटर्न्स हैं वो ज़्यादा होते हैं, इसलिए यहाँ पर रिस्क भी कंपैरेटिवली ज़्यादा होता है। तो एक इन्वेस्टर को रिस्क उठाने से पहले सोचना चाहिए कि वो कितना रिस्क ले सकता है। और कई जगह पर कई बुक्स में ऐसा भी लिखा हुआ है कि ये जो रिस्क होता है ना, ये बाय दी एज होता है कि age is a factor of taking the risk. अगर आप यंग हैं तो आप ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं, अगर आप एजेड हैं तो आप कम रिस्क ले सकते हैं। बिकॉज अगर हमें कल को लॉसेस भी हो जाते हैं और अगर हम यंग हैं तो हम उसको over the period of time overcome कर सकते हैं, उन लॉसेस को ओवरकम कर सकते हैं।
अगर हम एजेड हैं तो हम उसके अंदर उसको ओवरकम भी नहीं कर पाएंगे और हमारे पास we have less time for the retirement and other things, तो हमें अपना जो रिस्क है वो अकॉर्डिंगली एज के अकॉर्डिंग हमें देखना चाहिए। दूसरा जो इंपॉर्टेंट ऑप्शन है जो इन्वेस्टिंग करते वक्त हमें ध्यान रखना चाहिए वो ये है कि हमें अपने इमोशंस को कंट्रोल करना चाहिए। जब मैं बोलता हूँ इमोशंस को कंट्रोल करना चाहिए तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम एग्रेसिवली किसी एक सिक्योरिटी के अंदर इन्वेस्ट कर दें, और ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि हम म-, मतलब बहुत ज़्यादा, अ, अ, एग्रेसिवली डिसइन्वेस्टमेंट करना शुरू कर दें। तो हमें थोड़ा सा पेशेंस रखकर और थोड़ा सा मार्क-, मार्केट को समझकर और किसी एक्सपर्ट की ओपिनियन लेकर हमें बहुत न्यूट्रली इसके अंदर इन्वेस्टमेंट देखना चाहिए। और सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब हम इन्वेस्टमेंट का कोई ऑप्शन चूज कर रहे हैं तो हमें अपनी रिक्वायरमेंट भी आइडेंटिफाई करनी चाहिए कि मैं किस पर्पस के लिए, जैसे मैं अगर मैं रिटायरमेंट प्लान कर रहा हूं तो रिटायरमेंट कितने टाइम में आ जाएगी और मुझे कितना फंड चाहिए होगा उस समय पर, या अगर मैं घर परचेज करना चाहता हूं तो मुझे कितने टाइम में वो घर परचेज करना है और मुझे कितने फंड्स की रिक्वायरमेंट होगी। ये सारे रिक्वायरमेंट्स मुझे पहले ही आइडेंटिफाई करनी पड़ेंगी और उसको आइडेंटिफाई करते, करने के साथ ही फिर हम सिक्योरिटीज़ को, अ, इन्वेस्ट कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट जो है that is diversification. Diversification का मतलब है जब आप इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को, अ, अवेल करें तब आप सारा का सारा पैसा एक ही जगह पर इन्वेस्ट ना कर दें। ऐसा ना हो कि आप सारा पैसा इक्विटी में डाल दें, या ऐसा ही ना हो आप सारा का सारा पैसा, अ, I mean debentures में डाल दें, या बॉन्ड्स में डाल दें, या हेज फंड्स में डाल दें, या म्यूचुअल फंड्स में डाल दें। आप बाइफर्केट करें, आप उसको डाइवर्सिफाई करें। कुछ पैसा आप, अ, ऐसे, अ, उसमें डालिए जिसमें आपको हाई रिस्क है और हाई रिटर्न्स हैं। कुछ पैसा आप ऐसे में डालिए जिसमें आपको लो रिस्क है और लो रिटर्न्स हैं। कुछ पैसा आप फिक्स्ड में डालिए, कुछ पैसा आप वेरिएबल्स में डालिए। तो आपको थोड़ा डाइवर्सिफाई करना पड़ेगा। और ये डाइवर्सिफिकेशन करने के लिए आपको पहले प्रॉपर ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी, आपको प्रॉपर एजुकेशन लेना पड़ेगा। और अगर आप एजुकेशन और ट्रेनिंग नहीं लेना चाहते तो आप किसी एक्सपर्ट की मदद ले सकते हैं, किसी एक्सपर्ट की ओपिनियन ले सकते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स हैं इन्वेस्टिंग के कि हम कहाँ कहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो इन्वेस्टिंग करने के लिए हमारे पास है रियल एस्टेट और, अ, bonds, hedge funds, mutual funds, अ, आपकी एसेट्स एलोकेशन, स्टॉक ब्रोकर, आप ये सारे ऑप्शंस को अवेल कर सकते हैं और यहाँ पर आप अकॉर्डिंगली इन्वेस्ट कर सकते हैं। मैं कुछ टिप्स की बात करूंगा। इन्वेस्टिंग के लिए कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स हैं जो हमें ध्यान में रखना पड़ेगा। जैसे मैंने आपको बताया, दोनों ही इक्वली इंपॉर्टेंट हैं। इन्वेस्टिंग भी इंपॉर्टेंट है और, अ, सेविंग भी इंपॉर्टेंट है। शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट्स के लिए सेविंग इंपॉर्टेंट है, लॉन्ग टर्म रिक्वायरमेंट्स के लिए इन्वेस्टिंग इंपॉर्टेंट है। हमें दोनों ही साइमल्टेनियसली करना है, दोनों ही एक साथ करना है, क्योंकि हर व्यक्ति की दोनों तरीके की रिक्वायरमेंट होती है। शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट्स भी होती हैं, लॉन्ग टर्म रिक्वायरमेंट्स भी होती हैं। तो अब हमें सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे पहली बात है कि जब जब हम इन्वेस्ट करने के लिए जाएं तो हमें थोड़ा सा स्मार्ट होना पड़ेगा और हमें राइट मोड को चूज करना पड़ेगा, राइट इन्वेस्टमेंट को चूज करना पड़ेगा। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट है कि हमें एक फाइनेंशियल प्लानर की ज़रूरत होगी। देखिए, कई बार ऐसा होता है कि हम हर चीज़ के अंदर एक्सपर्ट नहीं हो सकते, हर चीज़ के अंदर हमें नॉलेज हो या हर चीज़ के अंदर हमें अच्छी हमारी कमांड हो, ऐसा नहीं हो सकता। तो अगर आपके पास एजुकेशन है, अगर आपके पास नॉलेज है, वेल एंड गुड। अगर आपके पास नहीं है, don't hesitate to I mean approach a financial planner जो आपकी प्रॉपर फाइनेंशियल प्लानिंग कर सकता है। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट है that do not forget to invest according to your pay scale. जैसे जैसे आपका पे स्केल इंक्रीज होगा वैसे वैसे आपका इन्वेस्टमेंट भी इंक्रीज होना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि आपने जो इन्वेस्टमेंट प्लान एक बना लिया है आप उसी को स्टिक करें। And do not forget to increase, और उसके बाद ऐसा ना हो कि आप सेविंग बिल्कुल भी ना करें या इन्वेस्टिंग बिल्कुल भी ना करें। सबसे पहले आप रिक्वायरमेंट अपनी सेविंग की फुलफिल करें। हमें पहले अपनी शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट्स को कैटर करना चाहिए, सबसे पहले शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करना चाहिए, लॉन्ग टर्म रिक्वायरमेंट्स के ऊपर हमें बाद में आना चाहिए। तो once we are over with our short term requirements, हमें शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट्स हमारी फुलफिल हो रही हैं, फिर हमें लॉन्ग टर्म रिक्वायरमेंट्स की तरफ जाना चाहिए। ये सारे टिप्स, ये सारे जो भी आ, मैंने आपके साथ शेयर किए सेविंग और इन्वेस्टिंग को लेकर, I hope ये सब आपको यूज़फुल होंगे, आपके लिए हेल्पफुल होंगे। आज के इस कार्यक्रम में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।
क्रिटिकल है बट वी आर ट्राइंग.
ये सब हुआ कैसे?
एक फोन आया था राजेश के पास। उसने कहा कि उनकी एक करोड़ की लॉटरी निकली है और उसके लिए उसने बैंक डिटेल्स मांगी। राजेश ने सारी डिटेल्स दे दी। एक घंटे के अंदर ही उनके बैंक अकाउंट से सारा पैसा साफ हो गया और वो यहाँ आ गए। हार्ट अटैक आया है।
देखा आपने, आपकी जरा सी असावधानी क्या कर सकती है। डिजिटल फ्रॉड करने वालों से सावधान रहें। अपनी बैंक डिटेल्स, अपना डेबिट या credit card number, expiry date, CVV, OTP, PIN कभी किसी को ना बताएं। सावधान रहें, समझदार बने।
IEPF अथॉरिटी द्वारा जनहित में जारी।
हाँ जी सुरेश जी, रिटायरमेंट के बाद जो प्रोविडेंट फंड आएगा उसका क्या करेंगे?
कुछ खास प्लान नहीं है, पड़ा रहेगा बैंक में, ब्याज आता रहेगा और क्या।
सुरेश जी।